सबसे पहले आपको एक किसान की राम राम मैं एक किसान हूँ मेरा दिन हर रोज सुबह चार बजे उठकर सरू होता है सबसे पहले मैं सुबह उठकर भगवान का नाम लेता हूँ उसके बाद अपने पसुओ की संबाल करता हूँ अपने पस्वों का काम खतम करके मैं खेट जाता हूँ आप सोचते हो ना किसान कितना कमा लेता होगा आओ आज आपको बताते हैं किसान कितना कमाता है किसान की कोई छुटी नहीं होती वो बारा के बारा महीने खेतों में काम करता है चाए वो तपती धूप हो या ठीटूरती ठंड हो किसान कभी भी अच्छे कपड़े नहीं पहन सकता क्योंकि उसका काम ऐसा ही दूल मिटी वाला होता है इससे अलग साप बिच्चु जिन चीजों से आप को डर लगता है न किसान उन चीजों से हर रोज खेतों में खेलता है उन चीजों का किसान को हर रोज सामना करना पड़ता है उसके बाद एक किसान अपने खेतों में पानी देता है खात लगाता है बीजबोता है दवाया छिड़कता है लेकिन उसकी फसल बड़ी हो जाती है उसके बाद वो फसल भगवान गरोसे होती है क्योंकि एक छोटी सी बारिस आके या ओड़े आके उस फसल को नश्ट कर देते हैं और उस किसान की सारी उमीदे तूट जाती हैं उसके बाद अगर वो फसल कर भी लेता है अपनी अच्छी वो फसल को लेकर मंडी में जाता है वहां मंडी में बैठे हुए बनिया वहां मंडी में जितने ठेकेदार हैं वो किसान की फसल की बोली अपने हिसाब से लगाते हैं एक किसान ही ऐसा इंसान है जिसकी किम्मत सरकार लगाती है वो अपनी भसल की किम्मत अपने आप नहीं लगा सकता कभी भी और बाकी आपने देखा होगा जितने भी बिजनेस काम करने वारे लोग हैं वो अपनी बिजनेस का अपने काम का दाम अपने आप लगागर बाजार में बेचते हैं अखिर ये हग पिकसान को क्यों नहीं दिया जाता क्या खेती करना एक आसान काम है अगर आपको लगता है खेती करना एक आसान काम है तो आप कभी अपनी कुरसिया छोड़कर ओफी से ख अगर आपने किसान के घर में जनम लिया होना तो आपको पता लगता है और लोन लेने के बाद किसान ये नहीं सोचता कि मेरे को लोन नहीं बरना है वो लोन भरता है लेकिन भगवान उसकी फसल को जब परबाद कर देता है उसके पास कोई रास्ता नहीं रहता तो वो लोन भरने में आई समर्थ हो जाता है इसलिए किसान लोन नहीं भर पाता और जब वो लोन नहीं भर पाता उसके चारों तरफ से रास्ते बंद हो जाते हैं तो किसान के पास सिर्फ एक ही रास्ता होता है वो रास्ता होता है आतम हत्या का इसलिए किसान आतम हत्या करते हैं आप आतम हत्या करने पर मजबूर ना करे इस बात को समझे जैहिंद